तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। जियंग तैयार हो जाती हूँ, कहती है मैं कोऑपरेशन करने को तैयार हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे क्या करना है? हमारा मेकअप कहता है सबसे पहले भाई तलवार उठा के फेंक दो, भाई भूल जाओ कि तुम्हारे पास स्वॉर्ड यहाँ पर है, भाई इससे तुम अपने आप को भी मुसीबत में डालोगी और मुझे भी मुसीबत में यहाँ पर डालोगी, समझी कि ना समझी? जो सुनते वो भी कहती है ओके ठीक है मैं समझ गई। फिर वो सामने से हमारे मेकअप से सवाल पूछ लेती है, तुम्हारी बीबी कहाँ पर है? हमारा मेकअप भी लाइक भाई यार आजकल के बंदे छोड़ो भाई, ऐसे टाइम से भी लोग आकर मेरा मजाक उड़ा देते हैं, भाई सिंगल आदमी यहाँ पर हूँ, भाई बीस सालों से सिंगल हूँ, शादी नहीं हुई है। वो भी कहती है अच्छा तो आपकी शादी नहीं हुई है। हमारा मेन कटा भी कहता हाँ तो नहीं हुई है यार। अच्छा तुमको डर लग रहा है क्या कि मैं एक मर्द हूँ, तुम एक औरत हो, एक मर्द एक औरत एक कमरे में एक बिस्तर पे, नहीं नहीं देखो ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे घर में दो कमरा है, तुम दूसरे कमरे में यहाँ पे सो जाओ, दूसरा कमरा लंबे समय से बंद यहाँ पे था, चलो यार मैं तुम्हारे लिए उसकी साफ़ सफाई कर देता हूँ। तो दूसरे कमरे में लेकर आता है, आलतू फालतू जो भी सामान है ना सब हटाता है, साफ़ सफाई करने लग जाता है। मनी मन सोचता है खाना तक भी मैंने कभी खुद से नहीं बनाया है, बाहर से ऑर्डर किया है, <laughs> लेकिन यार आज मुझे साफ़ सफाई करना पड़ रहा है किसी पराई लड़की के लिए। देखो मैंने साफ़ सफाई कर दिया है, तुम अंदर बिंदास यहाँ पे सो जाओ, मैं अपने कमरे में चला मैं सो जाता हूँ। आई ना तुम अभी बड़ी कन्फ्यूज़ हो, बहुत सारे डाउट हैं, एक एक करके सारे डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। इतना बोल के अपने कमरे से निकल जाता है और जाने से पहले कहता हाँ जो पुराना नाम मैंने बोला था ना वो नकली नाम था मेरा, रियल नेम शौक विंग है, मिल के अच्छा लगा, गुड नाइट, इतना बोल के निकल जाता है। अब ये भी अपना तलवार बरवार लेती है, साइड में रखती है और सो जाती है। अब आते भी हमारे मेकअप की ओर, जो उसको लिटरली अपने साथ जो हुआ ना विश्वास ही नहीं हो रहा कि मैं दिन में जॉब इंटरव्यू के लिए गया और सामने वाले ने मुझे रिजेक्ट मार दिया। फिर मैं घर पे आया और घर पे मेरी मुलाकात एक लड़की से हुई, सौ साल पहले बिलोंग करती है। भाई ये तो सपना जैसा मुझे लग रहा है, छोड़ ये सो जाता है। फिर सुबह भी हो जाती है, ये जैसे टाइम चेक करता है तो दोपहर के दस बज चुके थे। ये भी कहता मम्मी रे दस बज गए, एक सेकंड, कहीं ऐसा तो नहीं वो सपना यहाँ पे था। तो ये दूसरे कमरे में चेक करने आता है, भाई सपना नहीं था, रियलिटी था। वो सामने बैठी हुई थी अपने तलवार के साथ, ये भी देखते चलो भाई यानी सपना नहीं था, रियलिटी में सब कुछ यहाँ पे था। ओ हाँ बहुत ज़्यादा बढ़िया। सुनो यार कैसी हो तुम, बहुत ज़्यादा जल्दी जग गई। वो भी कहती जल्दी भाई दोपहर हो चुका है, सूरज यहाँ पे ऊपर आ चुका है। हमारा मेकअप टाइप लाइक अरे बाप रे इसको भी यहाँ तक ही आइडिया, तुमको भूख भूख लगी है क्या? वो भी कहती है थोड़ा सा भूख लगा हुआ है, एक सेकंड भाई ये एक सेकंड, अरे नहीं रुको यार अभी मैं चेक करके आई। इतना बोल के जाती है, जो उसके कपड़े यहाँ पे थे उसके कपड़ों में से थोड़े बहुत उसके पास चांदी था, तो वो चांदी का पीस निकाल के हमारे मेकअप को देती है। वो कहती है ये लो। हमारा मेकअप लाइक ओम फो ये तो चांदी है, तुम्हारे पास सोना है क्या? मनी मन सोचते कि अभी आजकल के टाइम पे सोना चांदी बहुत ज़्यादा रेयर होता है, ऐसे टाइम पे उतना रेयर नहीं था, कॉमन था, नॉर्मल लड़कियाँ भी रखती होगी, तो इसके पास अगर सोना होता ना तो मज़ा आ जाता। सामने से वो कहती सोना तो नहीं है लेकिन मेरे पास ये जेड पीस है, इसके बेच के तुमको पैसे मिल जाएंगे। हमारा मेकअप भी कहता रखो, मजाक कर रहा था भाई तुमसे पैसे थोड़ी ना लूँगा, भाई तुम तो मेहमान यहाँ पर हो, ये चांदी ये चांदी भी यहाँ पे रखो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को और पहनने के लिए ढंग के कपड़े यहाँ पे लेकर आता हूँ, तुम घर पे रहना, घर से बाहर जाने के बारे में सोचना मत। तो हमारा मेकअप बाहर शॉपिंग करने के लिए तैयार हो रहा था, मुंह वो धोए जा रहा था। मनी मन सोचता जब उसने मेरे कपड़े पहने और तो नॉर्मल लग रही थी, देख के कोई बोल नहीं सकते कि बारह सौ से पुरानी लड़की है, तो इसको बाहर लेके जाऊँ क्या? ना ना, अगर बाहर जाएगी एक बार में अजीब अजीब सी चीज़ें यहाँ पे देखेगी तो हो सकता है थोड़ा सा ये घबरा जाए, कुछ उल्टी सीधी हरकतें कर दे जिसके चक्कर में कहीं पुलिस वुलिस ना आ जाए। तो आज रहने देता हूँ, आज लेके नहीं जाऊँगा। तो आज अकेले शॉपिंग करने के लिए आता है, उसके लिए काफ़ी सारे कपड़े वपड़े यहाँ पे ले लेता है और देख सकते हैं भाई ऐसा कोई ड्रेस भी लेता है जो देखने पे सुंदर यहाँ पे लग रहा था। अब लड़की है तो चड्डी बरा भी तो लेना पड़ेगा ना, तो इसको शर्म आ रही थी चड्डी बरा वाले दुकान में जाने के लिए, अकेले अकेले होना, चलो कोई बात नहीं यार, तो जाता वो भी ले लेता है। और बाद में जो मेडिसिन शॉप होता है ना, केमिस्ट की दुकान, वहाँ पे भी आता है और जो सैनिटरी पैड होता है ना, वो पैड भी ले लेता है। मनी मन सोचता है दोनों काम आएगा या नहीं आएगा, लेकिन लड़की है तो काम तो आना ही चाहिए, रख लेता हूँ, तो रख लेता है। और जैसे अपने घर के बाहर आता है, भाई अंकल सामने था, अंकल मतलब जिसको कॉल किया था कि हेलो अंकल एक मुसीबत यहाँ पर है, हाँ तो वो अंकल अपना अंकल नहीं है, हम लोग नॉर्मली किसी को भी अंकल बोलते हैं तो पड़ोस में कोई पुलिस वाला था उसी को अंकल बोलता था, तो वही अंकल कहता है अरे भाई कल तूने कॉल किया था, बोलो कोई मुसीबत है। ये भी कहता नहीं गलती से कॉल लग गया, ये भी कहता है कि चलो कोई बात नहीं तू अपना ध्यान रख लेना। हमारा मेन कटर भी कहता है या या मैं अपना ध्यान रख लूँगा। फिर भाई कटर अपने घर में आता है, जैसे घर में आता है उदम तलवार लेके खड़ी थी, कौन है दुश्मन? हमारा मेन कटर कहता है पागल औरत मैं यहाँ पर हूँ, कोई दुश्मन यहाँ पे नहीं हूँ, ये ले भाई तेरा खाना, पहले खाना खा ले और बाकी तेरा जो भी सामान है ना मैं सारा सामान लेकर आ गया। जो सुनते वो भी कहती है तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। हमारा मेन कटर एकदम अजीब सा मुँह बना के उसकी ओर यहाँ पे देखने लग जाता है। वो भी कहती है क्या हुआ, तुम मुझे ऐसा कह को देखे जा रहे हो? हमारा मेकटा मनी मन सोचता है कि नहीं भाई तुम एंशिएंट टाइम से बिलोंग करती हो ना, तो तुम लोग यंग मास्टर यंग वॉरियर ऐसे बुलाते होगे, हाँ तो मुझे भी बोलो ना कि शुक्रिया यंग वॉरियर। वो भी कहती है आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया यंग वॉरियर। हमारा मेकटा बोले ओके ठीक है भाई मेरा तो काम बनता ही है। तो लड़की भी लाइक हैं अबे क्या हो गया, ऐसी हरकतें कहीं कोई किए जा रहा है, ऐसा लगता है मैं नहीं बल्कि ये बारह सौ साल पुराना है। हमारा मेकटा कहता है चलो पहले खाना खा लेते हैं। भाई भूखे नंगी जैसा खाना खाती है, जैसे ही कई सालों से खाना नहीं मिला। हमारा मेकटा मनी मनी इमेजिन करते कि भाई मुझे लगा प्यारी सी जेंटल सी स्वीट सी लड़की जो धीरे धीरे से खाने वाली होगी। भाई बाप रे तो भुक्कड़ यहाँ पे निकल गई। बाद में उनका खाना पीना हो जाता है। हमारा मेकटा भी कहता ले तुम्हारे लिए मैं कपड़े भी यहाँ पे लेकर आया हूँ, तुम्हारे साइज़ के हिसाब से तुमको सूट हो जाएगा, प्लस ये जूते भी लेकर आया हूँ, बढ़िया तू पहन यहाँ पे लो। वो भी कहती है अच्छा ठीक है, लेकिन ये क्या है भाई बरा निकाल लेती है। हमारा मेकटा भी कहता अरे वो तो अरे मतलब वो भी एक चीज़ है जो तुमको पहनने को रहता है, अब कहाँ पहनने को कैसे पहनने को मैं नहीं बताऊंगा, वो तुमको खुद यहाँ पे पता करने को रहेगा। मैं तुमको दो चार वीडियो दिखा दूंगा, वीडियो देख के पता लगा लेना। ये भी कहती वीडियो वो क्या होता है। हमारा मेकटा कहता कुछ तो होता है, इसमें दो चार तुम्हारे यूज़फुल चीज़ें यहाँ पर है, वो जिसमें सैनिटरी पैड है वो सब कुछ मैं नहीं बताऊँगा कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, तुम सब खुद यहाँ पे समझ जाओ। और ये कुछ किताबें यहाँ पर है जहाँ पे तुमको हमारा जो भी हिस्ट्री है ना उसके बारे में थोड़ी सी बातें पता चलेगी।
मनी मन सोचते कि भाई कंप्यूटर का यूज़ कैसे करते हैं, मुझे इस लड़की को सिखाना पड़ेगा ताकि मुझे ज़्यादा चीज़ें इसको समझाने की ज़रूरत ना पड़े, अकेले खुद भी सब कुछ यहाँ पे समझ जाए। और उसको भी बड़ी नींद आ रही थी। हमारा मैं कहता भी कि आजकल मैं भी सो नहीं पाया, ये भी बेचारी नहीं सो पाई होगी। सुनो यार, अगर तुमको नींद यहाँ पे आ रही है तुम आराम से सो सकती हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कुछ पूछना भी है तो पूछ सकती हो। जो सुनते ये कहते नहीं मैं पूछना चाहती हूँ, ये दुनिया में तुम्हारा क्या स्टेटस है? हमारा मेन कैरेक्टर कहता है कि मेरा स्टेटस क्या है भाई, मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं ग्रेजुएट हो चुका हूँ, लेकिन अभी बेरोज़गार हूँ, अभी तक कोई जॉब नहीं मिली है। यार मैं कैसे तुमको बताऊँ, तुमको ऐसे समझ नहीं आएगा। ऐसा समझो तुम्हारे यहाँ जो इम्पेरियल एग्जामिनेशन होता है ना, मैंने इम्पेरियल एग्जामिनेशन पास कर लिया है, लेकिन फैमिली को पढ़ाने लिखाने के लिए, आई I mean mean, पालने पोसने के लिए, पैसे कमाने के लिए कोई नौकरी नहीं है। वो भी कहती है अमीर बाप की औलाद। हमारा मैं कहता कहता नहीं रे भाई, मेरा बाप भी बड़ा गरीब यहाँ पर है, बस जॉब मुझे चाहिए जो मुझे यहाँ पे मिल नहीं रहा, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर वो किताबें पढ़ने लग जाती है, कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो भी कहती है <laughs> मुझे अपने घर जाना है। हमारा मैं कहता भी कहता है नो तुमको अपने घर पे जाना है, लेकिन मैं कैसे भेजूँ यार, तुम यहाँ पर आई कैसे ये बताओगी? ये भी कहती मैं तो आराम से कहीं जा रही थी, बारिश वारिश हो चुकी थी, जिसके चक्कर में रास्ता भटक कर किसी जंगल के बीचों बीच में यहाँ पे गुम हो चुकी थी। और फिर अचानक से फिर मैंने देखा तो मैं किसी बिल्डिंग के सामने खड़ी थी, वो बिल्डिंग तुम्हारे घर का था। हमारा मैं कहता लाइक वाओ, यहाँ पे आने का तरीका तो बड़ा अजीब यहाँ पे था। सुनो मैं कोशिश करूँगा कोई मौका दिखे तुमको यहाँ से वापस भेजने की, लेकिन जब तक तुम ये दुनिया में कैसे सर्वाइव करते हैं वो तुमको यहाँ पे सीखना पड़ेगा। सुनो ना यार, तुम्हारा जो मिलिट्री रैंक यहाँ पर है वो कितना था, तुम्हारे कोई गैंग वैंग के मेंबर थे ना? ये भी कहती है मेरे गैंग में मेरे को वन ऑफ the powerful बंदी माना जाता है। हमारा मेन कट्टा भी कहता है सच्ची में, यानी तुमको मार्शल आर्ट्स भी आते होंगे, क्या क्या कमाल कमाल के स्किल आते होंगे, अगर तुमको ऊंचाई से कूदने को दिया जाए तो भाई तुम कितना दूर कूद लोगी बिना चोट लगाए। तो ये बाहर साइड है ना एक बिल्डिंग पे इशारा करती है और कहती है वहाँ वहाँ से लगभग नीचे तक। हमारा मेन कट्टा भी देखता है वो चार महले की बिल्डिंग है, यानी ये चार महला नीचे कूद सकती है बिना कोई चोट वोट यहाँ पे लगाए। भाई मानना पड़ेगा बड़ी कमाल की लड़की हो। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।